Hello friends, welcome back to DigiSelf Tech. Friends, अगर आप भी अपना AWS account create करना चाहते हो तो आज की ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा AWS account create करने से पहले आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, यानी what to do and what don't do during AWS account creation. Guys, आज की इस वीडियो को आप कंप्लीट वॉच करना, एक भी सेकंड स्किप मत करना, क्योंकि आप अगर इस वीडियो को स्किप करके AWS account create कर लोगे तो आप ब-, बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हो, बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। गाइज, क्रिएटिंग एन AWS यानी Amazon Web Services account is a straightforward process, यानी AWS account का क्रिएट करना ये एक स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रोसेस है। But there are some important consideration, जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट कंसीडरेशन है to keep in mind, ensure security, compliance and efficiency. Here is a list of things to do and things to avoid during AWS account creation. मैं सबसे पहले बात कर लेता हूं कि आपको क्या करना चाहिए। तो टोटल 7 पॉइंट्स में मैं समझाऊंगा कि AWS account create करने वक्त आपको क्या-क्या करना चाहिए, किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, यानी कि डू पे। तो सबसे पहला जो पॉइंट है वो है use a strong password. Guys, अगर आप AWS account create कर रहे हो तो आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड लगाना होगा। Choose a complex and unique password for your AWS account to enhance security, यानी अपने सिक्योरिटी को एनहेंस करने के लिए आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड वहां पे लगाना बहुत ज्यादा कंपलसरी है, नेसेसरी है। अब बढ़ते हैं सेकेंड पॉइंट की तरफ। सेकेंड पॉइंट में कहा जा रहा है कि एनेबल मल्टीपल फैक्टर ऑथेंटिकेशन यानी MFA। Implement MFA to add an extra layer of security to your account, यानी कि आप मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन अगर वहां पे लगाते हैं तो वो आपकी सिक्योरिटी को यानी एक एक्स्ट्रा लेयर प्रदान करता है आपके अकाउंट को सिक्योर करने के लिए। जो पॉइंट नंबर थर्ड है वहां पे है कि प्रोवाइड एक्यूरेट कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, यानी जब आप AWS account create कर रहे हो या करने जा रहे हो तो वहां पे आपको अपना प्रोवाइड करना होगा जो एक्यूरेट इंफॉर्मेशन है, कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन वो। अगर आप वहां पे कोई भी गलत इंफॉर्मेशन डालते हो, अगर कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन अगर रॉन्ग डालते हो तो फ्यूचर में कोई भी वेरिफिकेशन या कम्युनिकेशन के लिए जो है आपको ही प्रॉब्लम वहां पे फेस करना पड़ेगा। फोर्थ पॉइंट हमारा है सेट अप बिलिंग अलर्ट्स। आपको बिलिंग अलर्ट वहां पे सेट करना चाहिए। Configure billing alerts to monitor your AWS account spending and get notified if cost exceed predefined thresholds. आपको अपना बिलिंग अलर्ट जो है वहां पे लगा के रखना चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो हमारा एक फिक्स, अ, वहां पे, अ, लिमिट होता है उसको हम क्रॉस करने लगते हैं, या कई बार होता है कि बिलिंग हम जो है बिल भरना भूल जाते हैं, तो इसके लिए एक अलर्ट्स अगर आप लगा लेते हैं तो आपको बार बार वो वहाँ पे नोटिफाई करता रहेगा, अलर्ट्स भेजता रहेगा, जिसके थ्रू आप इजीली बिल भी पे कर सकते हैं और लिमिट को भी क्रॉस करने से, एक जो प्री डिफाइंड थ्रेशोल्ड है उसको क्रॉस करने से भी बच सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट में है कि follow I am best practices, यानी I am का मतलब तो आपको पहले से पता है कि identity and access management. Six point में है ऑर्गेनाइज रिसोर्सेज विद टैग्स, यानी कि अपने रिसोर्सेज को टैग्स के साथ ऑर्गेनाइज करने के लिए। इसके बारे में डिटेल्स में लिखा है कि use tags to categorize and manage your AWS account. Seventh और लास्ट पॉइंट है कि understand AWS free tier account. Guys, AWS account create करने से पहले सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि आखिर जो है AWS free tier account होता क्या है, इसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी चाहिए। Familiar yourself with the service included in the AWS free tier to avoid the unexpected charges, यानी अनएक्सपेक्टेड चार्जेस से बचने के लिए या कोई भी ऐसी चीजों से बचने के लिए आपको AWS का जो Free Tier है इसके बारे में आपको डिटेल में पता होना चाहिए या पता करना चाहिए। तो गाइज आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस वीडियो के बाद जस्ट आपको मैं AWS free tier account के बारे में डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चैनल पे पहली बार आए हो अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से दबा लेना, क्योंकि आप लोगों के लिए इसी टाइप के इन्फॉर्मेशनल और यूजफुल कंटेंट मैं अपने इस चैनल पे लाता रहता हूँ। गाइज आपने देखा कि आपको AWS account create करने से पहले आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं कि AWS account create करने वक्त आपको क्या नहीं करना चाहिए। तो गाइज डोंट वाले पोर्शन में भी सेवन पॉइंट्स है। चलिए फर्स्ट नंबर जो पॉइंट्स है वो है शेयर AWS account क्रेडेंशियल्स, यानी यहाँ कहा गया है कि आपको कभी भी अपना AWS account का जो क्रेडेंशियल है वो किसी से शेयर नहीं करना चाहिए। Avoid sharing your AWS account credentials with unauthorized individuals to prevent security breaches and unauthorized access. अब सिक्योरिटी ब्रीच से और अनऑथराइज्ड एक्सेस से बचने के लिए आपको कभी भी अपना AWS account का जो क्रेडेंशियल्स है वो किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। गाइस सेकंड पॉइंट में बताया गया है इग्नोर सिक्योरिटी बेस्ट प्रैक्टिसेस। लोग जो है सिक्योरिटी बेस्ट प्रैक्टिसेस को बहुत ज्यादा इग्नोर करते हैं, जिसे इग्नोर नहीं करना चाहिए। ओवर प्रोविजन रिसोर्सेज, यानी कि ओवर प्रोविजन रिसोर्सेज को भी यहाँ पे आ, मना किया गया है। Avoid over provision resources beyond your actual requirements to prevent unnecessary cost. यहाँ पे कहा गया है कि ओवर प्रोविजन रिसोर्सेज में जैसे कि कई बार होता है कि कुछ रिसोर्सेज ऐसे हैं जिसकी मुझे अननेसेसरी यूज तो नहीं है, लेकिन हम अननेसेसरी यूज कर लेते हैं। कई बार कुछ जो वहाँ पे सर्विसेज फ्री नहीं है हम उसका यूज कर लेते हैं, जिसके लिए अननेसेसरी वहाँ पे कॉस्ट आ जाता है, बिल वहाँ पे जनरेट हो जाता है। इसलिए यहाँ पे ओवर प्रोविजन रिसोर्सेज से हमें बचना चाहिए। फिफ्थ नंबर पॉइंट में कहा गया है कि forget to delete unused resources. जी हाँ गाइस, कई बार होता है कि कुछ जो हमारे रिसोर्सेज हैं उसको हम जैसे AWS account create करने के बाद हम EC2 इंस्टेंस बना लेते हैं, और भी बहुत सारा चीज जैसे IAM में हम जाकर के अकाउंट बना लेते हैं, उसके बाद और भी वहाँ पे बहुत सारे सर्विसेज है उसको हम क्रिएट तो कर लेते हैं, लेकिन यूज करने के बाद उसे हम डिलीट करना भूल जाते हैं। बढ़ते हैं सिक्स पॉइंट की तरफ। सिक्स पॉइंट में यह कहा गया है use default security settings, customize security setting according to your requirements rather than relying solely on default configuration. जो अपने अकॉर्डिंग है उसे कर सकते हैं, बाकी किसी चीज को नहीं छेड़ना चाहिए। अब बढ़ते हैं सेवेंथ एंड लास्ट पॉइंट की तरफ, जिसमें जो कि नहीं करना चाहिए। तो गाइज यहाँ पे कहा गया है इग्नोर सर्विस लिमिट, यानी सर्विस लिमिट को भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। जो लिमिट आपको दिया गया है उसी के अंदर ही वर्क करना चाहिए। Be aware of service limits imposed by AWS and request limit increases when necessary to avoid service disruptions. तो यहाँ पे कहा गया है कि जो हमारा सर्विस लिमिट है उसको कभी इग्नोर नहीं करना चाहिए। तो गाइज इस पूरे वीडियो में आपने जाना कि अगर आप AWS account create करने जा रहे हो तो क्रिएट करने से पहले आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए आपको पता लग गया। अब इजीली आप AWS account create कर सकते हो, लेकिन AWS account create करने से पहले आपको Free Tier account के बारे में यानी AWS free tier account के बारे में जानना चाहिए। जो नेक्स्ट वीडियो होगा मेरा वो AWS free tier account पर ही डिटेल में होगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आज की ये वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। फ्रेंड्स अगर आज की वीडियो पसंद आई, अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक करने के साथ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर से दबा लेना, क्योंकि आप लोगों के लिए इसी टाइप के इन्फॉर्मेशनल और यूजफुल कंटेंट मैं अपने इस चैनल पे लाता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का बहुत बहुत ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।